Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. साथियों, अपनी थ्योरी ऑफ मशीन सीरीज चल रही है, जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से mechanicalengineering Generalknowledge की सीरीज कंप्लीट अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, AE, GATE, BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं विद्वानों, मंजिल की तलाश में आप चले थे और जो जो इंस्ट्रूमेंट आपको चाहिए, जिस प्रकार के हथियार आपको चाहिए, सारे लेकर आप चल रहे हैं, लगातार कदम बढ़ाते हुए अपनी मंजिल की तरफ। और ये सब विद्याएं अब आपको आ गई हैं, कहाँ किस चीज़ का हम किस प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं, किसका क्या रोल होता है। तो अब आते हैं साथियों Gyroscope की तरफ। ये Gyroscope क्या है, किस प्रकार से देखा गया, क्या रोल है इसका, किस प्रकार से काम करता है। कुछ फॉर्मूलों पर और नज़र डाल लेते हैं। मोमेंटम, कोई मास है साथियों, भी वेलोसिटी से जा रहा है तो उसका मोमेंटम होता है, मोमेंट है मोमेंटम, तो किसके बराबर होगा मोमेंटम पी किसके बराबर होता है, एम बी के बराबर, मास इंटू वेलोसिटी, ये लीनियर मोमेंटम है। यदि एंगुलर मोमेंटम देखना हो तो मास की जगह यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा और वेलोसिटी की जगह ओमेगा आ जाएगा, जो एंगुलर वेलोसिटी होगी, क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी में रोल होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का, तो यहाँ पर L is equal to I omega angular momentum के बराबर होगा। और मोमेंटम कंजर्व रहता है, कंजर्व मोमेंटम इस प्रकार हम लिख सकते हैं, initial momentum is equal to final momentum, ये conservation of law of momentum से आप बोल सकते हैं। ये छोटे मोटे फॉर्मूले आपको कहीं ना कहीं न्यूमेरिकल में काम दे जाते हैं, कॉन्सेप्ट को समझने में ये थोड़ी बहुत जानकारी आपके दिमाग में होनी चाहिए, इसलिए सब डिटेल में बताया था। Gyroscope की कहानी पर आते हैं साथी, उससे पहले बता देते हैं विमानों का इस्तेमाल, एरोप्लेनों का जहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा था तो कुछ ना कुछ मिस्टेक्स देखी जा रही थी। शुरू में पहले इसके बारे में जानकारी नहीं थी तो विमानों में कुछ क्रैश नज़र आ रहे थे और शिप में भी कुछ ऐसा ही उल्टा सीधा देखने को आ रहा था। टाइटैनिक डूबा था, आपने जाना होगा, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं, वहाँ पर भी इसका रोल है, क्योंकि उस समय इसकी जानकारी हमें थी नहीं, ठीक से हम इसे पहचानते ही नहीं थे किस प्रकार से काम करता है। कुछ विद्वान शांति से लगे हुए थे किसी कोने में दुनिया के में, उन्होंने किसी डिस्क को लिया इस प्रकार से, ये एक्सिस है अपनी, एक्स एक्सिस इस प्रकार बना सकते हैं, वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस है। अब इस एक्सिस के सापेक्ष कोई डिस्क लगा दिया है, यहाँ पर सेंटर है और ये रोटेशन कर रही है, इसे आप सामने से देखेंगे तो ये आपको एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन करती हुई देगी, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्शन बना रखी है, ओमेगा वेक्टर बना हुआ है तो ये डायरेक्शन बता रहा है। आप कह सकते हैं साइड से देखेंगे तो इस प्रकार से डिस्क दिखेगी, सामने से इस प्रकार से दिखेगी, तो एंटी क्लॉकवाइज का रोटेशन हो रहा है, इसलिए डायरेक्शन इधर बना हुआ है। तो इस एक्सिस को क्या नाम बोला जाता है, एक्सिस ऑफ रोटेशन। जिस एक्सिस पर रोटेशन हो रहा है उसको एक्सिस ऑफ रोटेशन बोला जा रहा है। अब यदि जो वाई एक्सिस है इसके सापेक्ष इस एक्सिस को ही घुमा दिया जाए इस प्रकार से, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, जैसा आप बोल सकते हैं, डायरेक्शन दे देंगे, यदि डायरेक्शन आप ऊपर दे देंगे तो ऊपर से देखेंगे तो ये आपको एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हुआ देख, देखने को मिलेगा।
यदि एक्सिस ऑफ रोटेशन किसी दूसरे एक्सिस के सापेक्ष घूमे तो उस एक्सिस को एक्सिस ऑफ प्रोसेशन के नाम से जानते हैं, या एक्सिस ऑफ प्रोसेशन बोलते हैं। यदि ये इसके सापेक्ष घूमती, इस प्रकार से ऊपर नीचे घूमती, तो ये एक्सिस ऑफ प्रोसेशन अपना ये जेड एक्सिस हो जाता। लेकिन ये वाई के सापेक्ष घूम रही है तो किस प्रकार घूमेगी, इस प्रकार से घूमेगी, तो एक्सिस ऑफ प्रोसेशन ये हो गया है। ये सब प्रोसेस चल रहा था बारीकी से, लेकिन इसे कोई बारीकी से देखने वाला भी वहीं था। तो यदि ये रोटेशन इस प्रकार से हो रहे हैं तो इसमें कुछ चेंज देखने को मिल रहा था। जो ये पॉइंट है आपकी एक्स डायरेक्शन है, या तो ऊपर को जाती थी या नीचे की तरफ आती थी, इस प्रकार का चेंज देखने को मिल रहा था। इस प्रैक्टिकल को रिपीट करते रहे, बार बार देखते रहे, तो उन्हें पता चला कि ये क्या हो रहा है, सिर्फ इधर रोटेशन हो रहा है, हम इसको इधर घुमा रहे हैं, लेकिन यहाँ ये जेड एक्सिस के सापेक्ष ऊपर नीचे इसमें रोटेशन देखने को मिल रहे हैं इनको। ये बात पहली बार देखने पर चौंकाने वाली थी। उन्होंने इस पर बारीकी से अध्ययन किया और बाद में पता करके बताया कि एक्सिस ऑफ गायरोस्कोपिक कपल, इसे एक्सिस ऑफ गायरोस्कोपिक कपल कहते हैं, या यहाँ पर जो चेंज आ रहा है वो गायरोस्कोपिक टॉर्क या गायरोस्कोपिक कपल की वजह से आ रहा है। बाद में इसे पहचान लिया गया। अब ये एक्सिस ऊपर की तरफ जाएगी या नीचे की तरफ जाएगी, ये आगे आने वाली वीडियो में आपको पता चलेगा। यहाँ आपको इफेक्ट देखने के मिलेंगे, जेड एक्सिस के सापेक्ष इसमें रोटेशन हो रहा है, किस प्रकार से रोटेशन हो रहा है, कितना मैग्नीट्यूड होगा इस टॉर्क का, इस गायरोस्कोपिक कपल का, ये सब जानेंगे आगे आने वाली वीडियोज में। अभी सिंपल आपको बताना था क्या सब यहाँ देखने को नया मिला था। गायरोस्कोपिक कपल का मैग्नीट्यूड कितना होगा, इसकी डायरेक्शन कितनी होगी, किस प्रकार होगी, किस डायरेक्शन में होगी, क्या इफेक्ट देखने को मिलेंगे, आगे आने वाली वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी मिलने वाली है। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।